प्रेंट्स में महामध भारमल महामधी कॉंप्टेश्स में आपका वेलकम करता हूं लास्ट वीडियो में मैंने बात कि थी वायलूप में लास्ट वीडियो में हमने बात कि थी अगर हमें multiple records अगर delete करने हैं तो with the help of checkbox कैसे करेंगे और उसी साथ में अगर हमें check all और select all ऐसा कोई option user को अगर provide करना है जिसकी मतद से अगर user उस link पे click करें तो उस page के जितने भी records हैं वो अपने अप select हो जाएंगे और बाद में user को सिर delete button पे press करने का ही होगा तो जितने भी record से वो delete हो जाएंगे चो नास concept होगा इस tutorial में वो होगा record update का यानि कि record edit करने का last video इसलिए क्योंकि mysql है वो mysql mysql i में convert हो गया है php का जो नया versions already implement हो चुका है उन्हों उस मताबिक mysql जो है आगे के versions में वो बिलकुल ही वो निकाल ही देंगे और mysql i उसकी जगह पे extension replace हो चुका है तो यह सिफ basic tutorial को complete करने के लिए मैं update record कैसे करेंगे उसके बारे में मैं बात करूंगा तो उसके लिए मैंने थोड़े बहुत changes किये है changes में क्या किये है कि जो कुछ भी मैंने आज तक के जो mysql में tutorial में अलड़ी upload किये हो है उसमें मैंने drop down explain नहीं किया है तो अगर drop down को अगर आपको इस्तिमाल करना है तो कैसे करेंगे तो उसके लिए मैंने जो हमारी पूरानी database थी contact table में records अगर हम देखे sorry एक भी records नहीं क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने सभी records को निकाल दिया था लेकिन एक country नम का मैंने field उसमें बनाया है table बनाया है और उसमें जितने भी countries available है वो सभी countries मैंने ओलड़ी edit कर दिये है अब contact में जो कुछ में हमारा structure है यहाँ पर last में जो languages है जो languages अगर हमें अगर edit कर नहीं है तो कैसे करेंगे with help of drop down उसके लिए हम use करेंगे तो जो basic structure है edit का कैसे record को edit करते है तो उसमें three stages आते first stages में user के पास कोई एक value get करवाए या कहीं पर click करवाए जिसकी मतलब से हमें आखे कौन सा record edit करवा रहा है यह वो हमें मालूम हो जाए वो तीन तरह से होता है या फिर कोई एक unique number आप user के पास enter कर रहा है text books की मतलब से दूसरी method है आप query string की मतलब से जो कुछ भी उसका id है वो next page में transfer करे या फिर तीसरी method है उसके आगे एक radio button add कर दीजे जो कुछ भी your user radio button select करेगा उस मताबिक next section में उसकी जो कुछ भी पूरानी values है वो text box में display होगी first section यानि first part में क्या होगा कि user को एक record select करने का है record selection की तीन method होगी एक text box की मदद से एक query string की मदद से और तीसरी radio button की मदद से part two record edit का क्या होगा user ने जो कुछ भी record edit किया edit करने के लिए select किया है तो वो उसकी जो कुछ भी current value है existing value साही है या गलत है जो कुछ भी है पूरानी है वो हमें उसके text boxes या radio buttons में या drop downs में पहले से दिखाने की होगी third और last stage क्या होगा कि user ने जो कुछ भी उसमें modification किया है अपडेशन किया है record को change किया है name बदला है gender बदला है या फिर language बदली है कुछ जो कुछ भी किया है उसने उस मताबिक नई value उसी record में update होनी चाहिए तीन stage होगे user के पास value हम input करवाएगे कि यह कौन सा record हमें edit करवाना है चो current value है वो उसके proper elements में हम दिखाएगे और last section में user को उस मताबिक record को save करके हम फिर से दिखाएगे तो सबसे पहले तो हमारे पास अभी एक भी records available नहीं है तो मेरे पास वो पूरानी जो कुछ भी SQL file है मैंने backup में रखी थी इसे हम फिर से restore कर देते हैं हमारे पास जो कुछ भी उसमें records है वो यहां पर SQL में अब browse करेंगे देखिए हमारे सभी records हमें मिल गए है अब आगे बढ़ते हैं हमारे program में मैंने जो table display का जो program है वो यहां पर already open करके रखा है जो मैंने तीन बात की थी एक text box के द्वारा एक query string के द्वारा और एक ready button के द्वारा वो तीनों चीज़ पहले हम इस part में discuss करेंगे बाद में section 2 को बाद में section 3 को पहले text box के करते हैं कैसे वो आके record हमारा edit होता है तो text box के लिए पहले तो हम इस page में एक form बनाना ज़रूर है तो यहां पर हम छोटा से form बनाते है form method इसमें रखेंगे post enter id text size to name रखेंगे यहां पर id दूसरे हमारा autobias होगा submit button और उसका नायम लखेंगे हम submit अब जो कुछ भी record हम edit करने के लिए record करेंगे वह इसी page में भी कर सकते हैं जो कुछ भी हमारा current page है उसमें भी यहां फिर दूसरा अलग से page बनाएगे जिसमें जो existing value होगी वो text boxes या radio buttons और drop down में display करवाएंगे अगर आप beginner है तो बेटर होई रहेगा कि आप page 1, page 2 या page 3 करें page 1 में record selection होगा page 2 में record modification होगा और page 2 में record save होगा हुई एक आसान रहेगा बाद में fourth part में तीनों file को में combine कैसे अगर करना है तो कैसे करेंगे वह बताऊंगा इस program को अभी के लिए में service करता हूं जो कुछ भी हमारा mysql edit अभी के लिए हम रखते है page 1.php हमारा program यह save हो गया अब हमें यहाँ पे और एक portion एड करने का है वह होगा action उसमें हम लखेंगे mysql edit-page2.php save कर देते हैं इसे हमारे browser में आके यहाँ पे localhost edit page 1 तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे एक text box available हो गया है यहाँ पे edit button available हो गया है अब हमें क्या करना है कि जो कुछ भी record हमें edit करना है for example record no.8 edit करना है तो हमें यहाँ पे सिफ लिखना होगा record no.8 जो कुछ भी record है उसका id 8 और यहाँ पे जब edit पे click करेंगे तो यहाँ पे url अगर आप ध्यान से देखें तो अभीकलिए हमारे पास है page 1 अब मैं click करता हूँ तो यहाँ पे हो गया वो page 2 तो क्या होगा redirect हो गया क्योंकि हमने यहाँ पे code में action में लिखा है mysql-edit-page 2 यह method 1 थी तो हमें मालूम हो चाहेगा कि हमें कौन सा record edit करना है कैसे वह मालूम परता है वह में बताते था हूँ इस फाइल को हम name को copy कर देते हैं कि दूसरी एक blank file हम create करेंगे पी-च्पी की इसे हम save करेंगे with mysql-edit-page2 यहाँ पे save कर देते यहाँ पे PHP को start करके echo करवाएंगे dollar underscore post अब जो हमारा id है वो कौन से name पे हमने send किया है वो यहाँ पे आप देख सकते है id की name से हमने send किया है तो यहाँ पे हम यहाँ id को display करवाएंगे सिर्फ यहाँ पे refresh कीजिए देखे हमें यहाँ पे 8-hawk मिल गया है तो हमें इस चो कुछ भी text box में drop down में radio button में पूराणी values दिखानी है तो आकिक इसके record की दिखानी है वो हमें यहाँ पे record number 8 मिल गया है कैसे दिखाएंगे वो आगे की बात है इस page में अभी के लिए इतना ही code करते हैं जो दूसरी method थी अगर हमें query string को follow करना है तो कैसे करेंगे उसके बारे हम बात करेंगे तो अब इस form की जरूरत नहीं है page में तो हम उसे निकाल देते हैं यहाँ पर save कर देते हैं query string के लिए यहाँ पर एक और fill हम add करेंगे td edit td complete और यहाँ पर नीचे code में एक और हम fill add करेंगे td a href हमें कहां पर redirect होना है तो हमें redirect होना है mysql-edit-page2.php तो हमें redirect होने का है यहाँ पर हम लिख डेलते हैं edit और यहाँ पर anchor take complete करके page 1 में फिर से जाएंगे यहाँ पर refresh करते हैं देखें यहाँ पर सभी जगया पर हमें edit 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 मिल गया है अब दिक्कत क्या है कि जब भी हम edit click करेंगे तो paste 2 तो हमारा बट ओप यह से execute होगा ही जो undefine के notice है वो तो इसके लिए गाई है अब query string में data जब हम send करते हैं तो हमें यहाँ पर get method लिखने की होती है तो refresh करते हैं तो यहाँ पर get method में हमें कोई data भी तक send नहीं किया है सिफ हमने यहाँ पर page को redirect करिया है तो जैसे कि आप जानती है कि मैंने delete में बताया था अगर query string को इस्तिमाल करना है तो क्या करेंगे यहाँ पर पहले हम id variable query string का assume करेंगे equal to की sign करेंगे और जो हमें data वहाँ पर redirect करना है उसकी जो कुछ भी value होगी यहाँ पर हम लिखेंगे dollar row square braces में double code चरिशन में mark में यहाँ पर id की हमारा code complete होगा यहाँ है single code यहाँ पर नहीं आखिर में आएगा save करके फिल से page one में जाएंगे refresh करते हैं अब edit पर मैं फ्रीर से click करता हूं URL आपको notice करने की है देखिए यहाँ पर हमें मिल गया id one फिर से back जाते हैं यहाँ पर हमें मिल गया id 12 और यहाँ भी हमने फिर से वह display करवाया है यहाँ पर page 2 में देखिए मिल गया तो हमें यह query string से भी मालूम पर गया कि हमें कौन सा record edit करना है first method थी वो text box हमने post method की थी दूसरी method हमने get method से की है अगर जो मैंने पहले form बनाया है तो अगर आप post method की जगा वहाँ पर अगर get method लिखना चाते है तो लिख सकते है लेकिन क्या होगा तो यहाँ भी आपको get method लिखने की होगी यहाँ पर post method नहीं लिख सकते है अब जो आखरी option था radio button का उसमें क्या करेंगे फिर से हम यहाँ पर form को start करते है चलो इस form को हम get method स करते हैं पिछले वाले की तरह आप post method से नहीं करते हैं यहाँ पर हम लिखते है method get action में फिर से हम लिखेंगे mysql dash edit dash page 2.php यहाँ पर इसे page को complete को complete कर देते हैं और जहाँ पर हमने यह anchor tag लिखा है इस anchor tag को निकाल देते हैं और यहाँ पर हम लिख डालते हैं input type radio name रखते है id value रखेंगे क्या जो हमें उस page में radio बटन की value transfer करनी की है वो single code में यहाँ पर हो गया id यह हमारा radio बटन हो गया है इसे हम निकाल देते हैं इस edit level की भी हमें जरूरत नहीं है अब save कर देते हैं आखिर में हमने table के बाद form को start किया था तो इसलिए table के बाद में सबसे आखिर में यहाँ पर form हम complete कर देते हैं यह हमारा पूरा code है यह हो गया हमारा complete get method action में sorry get method और action में हमने दुसरा page लिख दिया है यहाँ पर फिर से page one में जाते हैं refresh करते हैं कहीं गलती हैं हमने रख कर दी है आज पर हम गया है और दो बाद अजो कि अज़ुआ आज अज़ुआ अज़ुआ है अज़ुआ अज़ुआ आज़ुआ आज़ुआ प्रेश्पी के नहीं वर्जन में बाइड डिफॉल्ट यहाँ पर हमने reporting close में करना भूल गया है अभी मेंने किया था इसलिए यहाँ पर हम लिखते हैं यहाँ रिपॉर्टिंग e-all जिसकी मदद से हमें सभी error display होगी except notice अगर कोई notice है तो हमें output के में वह display नहीं होगी अगर कोई दुसरी error है तो हमें यहाँ पर display होगी देखे यह होगी हमारा फिर से code यहाँ पर सभी जगे पर radio buttons available हो गए है जो कुछ गे हम radio button select काते है for example हम radio button false select काते है उप्स एक गलती रह गई submit button के अलावा हम form को submit नहीं कर पाएंगे तो आखिर में फिर से हमारा होगा submit button submit की type में submit value लिखेगे यहाँ पर edit और name लिखते हैं यहाँ पर submit save करके फिर से रिफ्रेस करते हैं यहाँ पर edit button हवाले पास अवालेबल हो गया record number 4 URL देखने के क्योंकि हमने get method इस्तिमाल किया देखे यहाँ पर हमें 4 यहाँ भी available हो गया और 4 यहाँ भी available हो गया अगर इसी program को अगर आपको post method से करना है तो simply आपको यहाँ पर लिखना एगा होगा post और paste to में भी जहाँ पर हमने यहाँ पर लिखाया get तो यहाँ पर हो जाएगा हो post फिर से देखते हैं back जाते हैं हमको refresh करते हैं record x select करते हैं url में आपकुछ data नहीं आना चाहिए display नहीं होना चाहिए edit देखे record no.8 कोई दूसरा record हम select करते हैं record no.11 edit तो यहाँ पर record no.11 हमकी id जुकुछ भी हमें अब पास available हो गई यह था part 1 इसकी मदद से हमें मालूम हो जाएगा आखिर user को कौन सा record edit करना है अब जो paste हो है उसमें हम क्या करेंगे जुकुछ भी user ने id select किया है उस id को database में जाके particular उसी एक id के record को fetch करके उसके individual element में हम display करेंगे कैसे इंस display करेंगे जैसे कि यह first name और second name है वो दोनो text box में हम पूराना चो कुछ भी नाम है user का वो text box में display करेंगे gender है वो radio button में user की input करी हुई पूरानी चो कुछ भी value है male या female वो selected पहले से दिखाने होगी अगर user को correct करना है तो वो correct कर सकता है कोई गलती से female है तो male select हो गया है तो उसे फिर से female select करना है तो कर सकता है अगर male पहले से ही है तो male red button पहले से selected ही दिखाना हमें जरूरी है languages के बारे में जो कुछ भी Hindi गुजराती है sorry concept में बहुत सारी confusing हो गई है यहां पे सिफ मेंने country ही इस्तिमाल किया है एक और हमें languages का table add करने का होगा जो कुछ भी user को हमें languages modify करने available देनी है तो उसके लिए में simple सा next page 2 में एक array बना लूँगा और साथ ही साथ में उसके अभी के लिए table add कर देते है for the country at the end of table यहां पे हम लिख डालते है country worker और यहां पे लिख डालते हैं 100 और 7 तब जब भी record हम add करेंगे तो जो कुछ भी languages होगे वह भी हम चेक बोक्स में selection प्रोवाइड करेंगे वह जो कुछ भी रेडियो बॉटन से वह country में हम प्रोवाइड करेंगे पेस्ट्रो में जैसे मन बताया है thank you